सो हेलो बच्चों, welcome back to the channel. बच्चा आज हम लोग यहाँ पे प्रॉपर्टीज एंड Solids, जिसे आप इलास्टिसिटी चैप्टर के नाम से भी जानते हैं, एंड Fluids Mechanics के सारे सवाल करेंगे जो हमसे पूछे गए थे JEE Main 2024 April Attempt में। इसका जो printable फॉर्मेट का PDF है, इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। रिकमेंडेड है कि आप इसे डाउनलोड करें, टाइम बाउंड मैनर में सॉल्व करें और फिर आपके इसमें जितने भी डाउट्स हैं आप उनको यहाँ पे आके देखें, ठीक है। कुल मिला के आपसे टोटल 21 क्वेश्चन पूछे गए थे, 5 सवाल सॉलिड से एंड 16 क्वेश्चन Fluids से, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे Solids के सवाल को सॉल्व करेंगे, जहां पे हमने प्रॉपर्टीज ऑफ Solids के कुछ टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस 2021 के PYQs, आ, आपके 22 के PYQs, 23 के PYQs, हमने यहाँ पे सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको कर रखे हैं। सभी का Chapter Wise जो प्लेलिस्ट है उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है, बढ़िया है। चलिए, तो ये रहा आपका सबसे पहला सवाल, क्वेश्चन नंबर 1, जो हमसे पूछा गया था फोर्थ अप्रैल शिफ्ट 1 में, राइट। जस्ट because यहाँ पे इलास्टिक स्प्रिंग लिखा हुआ है, डजेंट मीन कि आप इसे SHM में डाल दें। ये सवाल हम लोग इसी में ही जनरली देखते हैं। An elastic spring under tension 3 newton has a length of A, ठीक है। तो यहां पे अगर स्प्रिंग ना लिखा होता, अगर कोई आपको एक रॉड भी लिखा होता, तब भी आपको यही डिस्कशन होता जो भी हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो भैया आपके पास एक इलास्टिक स्प्रिंग है, एक इलास्टिक मटेरियल है, जिसमें अगर 3 न्यूटन का टेंशन है तो उसका लेंथ ए है। तो जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है, सपोज कीजिए कि हम लोग कुछ इस प्रकार का चित्र बनाते हैं कि जाहिर सी बात है कि भैया उसका जो नेचुरल लेंथ होगा वो आपको लेट से एल है। तो 3 न्यूटन टेंशन के बाद इसका लेंथ अगर ए है तो A is more than small L, there is some elongation, there is some elongation. बात सही है सर, बात बिल्कुल सही है कि अगर हम अब बात करें तो अब आपको ये है एल, यहाँ पे आपको जो लेंथ है वो ए कह रहा है, यानी कि आपका जो इलोंगेशन है यहाँ पे that is equal to your A minus L, दिख रहा है ना सर, ये हमको ए माइनस एल है। अच्छा सर, एंड एंड यहाँ पे आपको जो टेंशन है that is equal to T, है ना। मान लीजिए कि कोई एक्सटर्नल एजेंट एफ फोर्स लगा रहा है, सिस्टम आपको इक्विलिब्रियम में है, तो आपको जो टेंशन है वो आपको टी होगा, जो कि आपको एफ के बराबर है। सो एनीवेज यहाँ पे जो आपको टी हो जाएगा इस केस में, वो हमको कहता है 3 न्यूटन, यानी 3 is equal to your जो भी आपको यहाँ पे स्प्रिंग कांस्टेंट है, that constant multiplied by elongation which is your A minus L, A minus L. अच्छा, यानी कि सर हम यहाँ पे कह सकते हैं 3 by K plus L is equal to A. अच्छा, फिर हमसे कहता है कि भैया अगर टेंशन आपको दो न्यूटन है तब आपका लेंथ जो है वो स्मॉल बी है, यानी two is equal to K multiplied by B minus L. अब आपका इलोंगेशन कितना हो जाएगा, बी माइनस एल। तो यहां से हम कह सकते हैं two by K plus L is equal to your B, equation number two. हमसे कहता है कि अगर length three A minus two B है तो उस समय आपको टेंशन कितना है, उस समय आपको टेंशन कितना है। So tension is equal to K times, अब हमसे कहता है कि लेंथ आपका है three A minus two B, तो इलोंगेशन हो जाएगा this length minus your natural length. अच्छा, अब अगर ध्यान से देखो तो आपके पास ए की वैल्यू है, तो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करो, इसमें हम थ्री मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपको nine by K plus three L minus two B. तो भैया इसमें टू मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पे माइनस भी था, तो यहाँ पे ध्यान से देखना ये हो जाएगा four by K minus two L, और यहाँ पे आपका माइनस एल ऑलरेडी पेंडिंग में है। So three L minus two L minus L आपस में मर गया, यहाँ पे के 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 आपस में मर गया, nine minus four is equal to five. तो जनाब इस सवाल का सही जवाब कितना हो जाएगा, फाइव न्यूटन। ठीक है, बढ़िया है सर। तो सिंपल मैनिपुलेशन है, अपने को दो इक्वेशन बनाना है and then it's a game of manipulation. अच्छा ध्यान से देखिए, the density and breaking stress of a wire are this and this much. The wire is suspended from a rigid support on a planet where acceleration due to gravity is one third of the value on the surface of earth. And धरती के सरफेस पे जी की वैल्यू कितनी है हमको सवाल में वो भी दे रखा है। तो भाई साहब आपके पास ये सीलिंग है, आपके पास ये सीलिंग है एंड आपने जो रस्सी यहाँ पे लटकाई हुई है यहाँ पे इस प्रकार से, ठीक है, ये ऐसे आपको मस्त हैंग कर रहा है। अच्छा सर, अच्छा सर, डेंसिटी हमको इसका दे रखा है, इतना तो डेंसिटी है, and this is the breaking stress. तो भैया सबसे ज्यादा यहाँ पे जो फोर्स लग रहा होगा इस पूरे वायर पे वो कहाँ लग रहा होगा, टॉप मोस्ट पॉइंट पे, टॉप मोस्ट पॉइंट पे। तो हमसे बोलता है the maximum length of the wire with breaking is how much, right. यहाँ पे इनको एक्चुअली विथ की जगह विदाउट लिखता तो ज्यादा मजा आता कि भैया ज्यादा से ज्यादा आप कितनी लंबाई की रस्सी यहाँ पे लटका सकते हैं ताकि ये आपको जस्ट लिमिटिंग केस की बात हो या फिर ये आपको टूटे ना। तो भैया टूटने का सबसे ज्यादा खतरा कहाँ पे है, टॉप मोस्ट पॉइंट पे, क्योंकि टॉप मोस्ट पॉइंट पे पूरे के पूरे रस्सी का वेट पड़ रहा है। तो सर इस पॉइंट पे आपको जो टेंशन है या जो फोर्स है जो भी बोल लो, that is equal to Weight of this rope that is equal to your M G. हाँ सर, यानी कि सर टॉप मोस्ट पॉइंट पे जो आपको स्ट्रेस होगा that is equal to tension upon cross section area. So sigma is equal to your M G upon area. बिल्कुल सर, हमें सवाल में पूछा है लेंथ। सर लेंथ कहाँ से निकल के लाएँगे, हमारे पास सिग्मा तो सवाल में था। भाई साहब अगर तुम ध्यान से देखो तो आपको यहाँ पे मास क्या हो जाएगा, density is mass upon volume, तो मास हो जाएगा density into volume, density into volume, और वॉल्यूम क्या हो जाएगा, जो भी इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है multiplied by length, that is equal to A into L. बिल्कुल सही बात है, तो ए से ए हमारा यहाँ पे मरेगा, हाँ जी, तो यहाँ से आपका जो एल निकल के आ रहा है that is simply your sigma upon gravity into rho. Now sigma की वैल्यू हमको यहाँ पे दे रखा है this much, 1.2 into ten to the power 8 divided by gravity is 10 and density is 6 multiply, अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी, ग्रेविटी धरती वाला ग्रेविटी मत ले लेना, 1/3 है तो भैया टेन बाई थ्री, तो एक 3 ऊपर भी जाता, देख रहे हो। और यहाँ पे डेंसिटी आप मल्टीप्लाई करोगे six into ten to the power four. अच्छा बढ़िया है सर, हमें आंसर चाहिए मीटर्स में, तो क्या मीटर्स में आंसर आप आएगा ten, ten to the power four, ten to the power eight, ये हो जाएगा आपको टेन टू the power three, ये मरेगा तो सर ये 2 हो जाएगा, ये मरेगा तो सर ये पॉइंट सिक्स हो जाएगा। सर यहाँ से ये हमको निकल के आ रहा है 600 मीटर। तो क्या इस सवाल का सही जवाब 600 मीटर है? बिल्कुल है। ठीक है, सिंपल। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर कहाँ गया, 3। अच्छा, ये तो आपको एकदम सिंपल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। A force that restores an elastic body of unit area to its original state. आप जैसे ही किसी बॉडी को डिफॉर्म करने का कोशिश करते हैं उसके अंदर एक स्ट्रेस डेवलप हो जाता है। वो स्ट्रेस क्या करना चाहता है, उस बॉडी को उसके ओरिजिनल शेप पे लेके जाना चाहता है। यानी ए की मैचिंग सर हमको यहाँ पे थर्ड के साथ है। ठीक बात है सर, ए की मैचिंग थर्ड के साथ कहाँ कहाँ दिख रही है, यहाँ और यहाँ तो नहीं दिख रही है। Two equal and opposite forces parallel to the opposite faces, shear वाला फीलिंग आ रहा है, शियर वाला फीलिंग आ रहा है, शियर मॉडुलस वाला फीलिंग आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा भाई साहब? फोर्सेस परपेंडिकुलर एवरीवेयर, बल्क वाला फीलिंग आ रहा है, बल्क वाला। आप एक बॉडी ले लो, सपोज कीजिए कि आपने उसको डाल दिया पानी पे, या फिर वो अगर एयर में है तो एयर का प्रेशर हर तरफ से उस पर लग रहा होता है, forces acting from all the sides, और हमेशा हर पॉइंट पे 90 डिग्री पे लग रहा है। तो ये वाला जो आपको फीलिंग दे रहा है वो दे रहा है बल्क मॉडुलस के साथ। 1, two equal and opposite forces perpendicular to opposite faces, ये तो आपका सिंपल यंग्स मॉडुलस वाला है। तो भैया 2 3 4 1 2 3 3 4 1 2, ऑप्शन नंबर 3 जो है हमारा सही जवाब है। ठीक, बढ़िया है। अगला सवाल देखिए, ओहो हो, ये सवाल आपसे पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा, सिक्स अप्रैल शिफ्ट टू में, ठीक है, सिक्स अप्रैल शिफ्ट टू में सवाल में हमको क्या बोल रहा है, a wire of cross section area A, है ना, ये वायर का कुछ तो आपको साइड से अगर देखोगे तो कुछ तो इसका क्रॉस सेक्शन एरिया होगा, तो यहाँ पे हमने हॉरिजॉन्टली ऐसे बांधा हुआ है दो फिक्स्ड एंड्स के अबाउट। मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इतना है आपको, लेंथ इतना है, यानी कि ये जो आपको ट्वेल्व दे रखा है वो आपको दो मीटर है basically. When a mass of 2 kg is suspended at the middle, it sags lower from its original position. तो वायर जो पहले ऐसे था, वेट लगाने की वजह से वायर आपको हल्का सा ऐसा हो गया है। ये जो एंगल थीटा है बहुत छोटा है, that is one by hundred radians. अच्छा, the value of capital A is dash into ten to the power minus four, consider x is much much smaller than L. दिख ही रहा है भैया, थीटा ही आपको बहुत छोटा है। अच्छा, ग्रेविटी हमको कहता है कि टेन ले लो। तो अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें, हम कह रहे हैं कि भैया एक तो इसको हटाओ, ये कैपिटल ट्वेल्व जो लिखा हुआ है उसको हटाओ, क्योंकि हमको तो साफ-साफ दिख रहा है ना, हमको यहाँ पे साफ-साफ दिख रहा है कि this value is one metre. इसका जो ओरिजिनल लेंथ था, है ना, ये वाले पार्ट का ओरिजिनल लेंथ वन मीटर था, सिमिलरली ये भी वन मीटर था। फिर ये आपको इस प्रकार से सैग हो गया और सिस्टम आपको इक्विलिब्रियम में है। तो भैया हमको साफ-साफ दिख रहा है कि अगर हम इस पॉइंट का एफबीडी बनाइए, जो ग्रीन डॉट बनाया हमने, अगर हम उस पॉइंट का एफबीडी बनाएँ तो हमको दिखाई दे रहा है कि नीचे तो आपको टू केजी का वेट होगा, that is twenty newton, right. By symmetry आपको दिखना चाहिए कि अगर इसमें टेंशन टी है तो सर इस वाले वायर में भी टेंशन टी ही रहा होगा। अच्छा, बढ़िया है सर। सर हमको दिखाई दे रहा है अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल थीटा है, दिख रहा है ना सर, ये वाला जो एंगल है थीटा और थीटा है, बढ़िया है सर। तो हम कह सकते हैं कि टी का वर्टिकल कंपोनेंट, टी का vertical component is balancing the twenty newton, मानते हैं सर? तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, two T sine theta is equal to twenty, two ने ट्वेंटी को मारा तो ten, T sir sine theta, sir theta इतना छोटा है, साइन थीटा को थीटा पकड़ लो, सो साइन थीटा की जगह थीटा लिख दिया इज इक्वल टू टेन। अच्छा, अभी मामला सेट नहीं हुआ, टेंशन को कैसे रिप्लेस करेंगे, टेंशन को हम रिप्लेस करेंगे कैसे, ध्यान से देखिएगा। ये जो ट्रायंगल है ना, ये जो ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल को पकड़ो, ठीक है, अगर ये थीटा है, मेरी बात को सुनिएगा एकदम, इसी ट्राइंगल में, इसी ट्राइंगल में अगर हम tan theta देखें तो that is x upon one, basically x, theta बहुत छोटा है तो tan theta को थीटा पकड़ लेते, यानी कि सर x की वैल्यू थीटा के बराबर है, जहां पे थीटा वन बाई हंड्रेड है। अच्छा, यानी कि सर ये वाला जो लेंथ है, ये वाला जो आपका हाइपोटेनस है, जो कि अब एक्चुअल इसका लेंथ है, ये इसका ओरिजिनल लेंथ था जब इलोंगेशन नहीं आया है। अब ये आपको वायर का शेप है, यानी वायर में कुछ तो इलोंगेशन आया है, हमको वो इलोंगेशन जानना है। उसके लिए पहले ये वाली लेंथ तो पता कर ले सर, ये वाली लेंथ कितनी हो जाएगी, that is going to be your this square plus this square का अंडर रूट, यानी कि सर वन प्लस थीटा स्क्वायर का अंडर रूट। अच्छा, यानी कि सर, सर इस वायर में आपको जो इलोंगेशन आया है, डेल्टा एक्स आया है, that is equal to your one plus theta square minus one, minus one. सही बात है कि नहीं? वही तो होगा उसके अंदर जो इलोंगेशन आया है। अच्छा बढ़िया है सर। अब सर इस वायर में हमको टेंशन पता है, tension upon cross section area is equal to your, is equal to your Young's modulus, modulus of elasticity multiplied by change in length upon original length, जो कि सर वो तो वन ही है। तो सर हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है टेंशन को हम लोग लिख सकते थे A into Young's modulus multiplied by delta X. And sir ये जो डेल्टा एक्स है ना, हम इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। आपका थीटा बहुत छोटा है भाई साहब, one plus theta square whole to the power half minus one. Sir theta तो बहुत छोटा है, तो क्या यहाँ पे हम लोग बाइनोमियल एक्सपेंशन वाला अप्रोक्सीमेशन नहीं ले सकते? क्या हम लोग यहाँ पे थीटा स्क्वायर बाई टू इसको नहीं लिख सकते? क्या करते थे तुम, वन प्लस एक्स, यहाँ पे एक्स हो एक्स स्क्वायर हो उससे फर्क नहीं पड़ता, अगर ये वाली टर्म बहुत छोटी है वन के मुकाबले तो this is approximately equal to one plus N x. तो हमने हाफ को थीटा स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया और ये माइनस वन तो था ही। So this fellow is your theta square by two. So this is your elongation, this is your elongation. तो भैया हमारे पास इक्वेशन नंबर वन में अब क्या है, टेंशन। टेंशन की जगह ये लिखोगे, that is your A Young's modulus delta X, delta X की जगह ये लिखोगे थीटा स्क्वायर बाई टू is, अच्छा और एक थीटा और है यहाँ पे, is equal to ten. हमसे यहाँ पे एरिया पूछा है, so area is equal to two into ten twenty divided by theta का क्यूब। थीटा सर कितना है, ten to the power minus two, so ten to the power minus six, and, uh, Young's modulus कितना है, Two into ten to the power eleven. तो अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपका ये मर मर के हो जाएगा इतना, ten to the power minus six, ten to the power five, ऊपर जाएगा तो ten to the power minus four. So cross section area is ten to the power minus four metre square. तो हमको यहाँ पे इतना ऑलरेडी दिया है, यानी इंटीजर में क्या भरोगे, वन भर दोगे। ठीक है, बढ़िया सवाल है एकदम। ये तो आपको इंटीजर में पूछ दिया, अगर सिंगल करेक्ट में पूछ देगा तो ये आपको बहुत अच्छा एक रैंक डिसाइडिंग क्वेश्चन हो जाएगा। इंटीजर में तो क्या भैया स्किप करने का ऑप्शन होता है, है ना। अच्छा ध्यान से देखिएगा, two persons pull a wire towards themselves, है ना। हम पहले एक चीज समझा देते हैं, आप एक दीवार पे वायर को फिक्स कर दो और फिर इस वायर को अगर आपने let us से 100 और रादर 200 न्यूटन से पुल किया है तो इस वायर में कुछ इलोंगेशन आ जाएगा और फिर आपका सिस्टम एक बार के लिए इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। अगर सिस्टम इक्विलिब्रियम में है तो क्या हम जब हम इस वायर का प्रॉपर, प्रॉपर एफबीडी बनाएंगे तो भैया आपने इधर से पुल किया 200 न्यूटन से, सिस्टम है, सिस्टम है तो इक्विलिब्रियम में, यानी ये जो वॉल है वो भी इसको इधर की तरफ पुल कर रहा है 200 न्यूटन से। सो बेसिकली इन सिचुएशंस में ना इधर भी आपको है पुलिंग फोर्स 200 न्यूटन का, वो हमको दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती। आप जब यहां पे लिखते हो tension upon area is equal to Young's modulus delta X by L, वहां पे टेंशन सिर्फ 200 ही लिखना। तो बच्चे क्या करते हैं, जब सवाल में ऐसा कुछ देखते हैं ना कि दो लोगों ने इधर उधर से खींचा, तो बच्चा बोलता है कि सर 200 और 200 400 डाल देते ऊपर फोर्स में, भाई गलत हो जाएगा वो। जब यहां पे नहीं डाले तो यहां क्यों डाल रहे हो? समझ में आई मेरी बात? बढ़िया है सर। तो हमको यहां पे बेसिकली फोर्स दे दिया। सो भैया force upon cross section area is equal to this elongation upon your original length. हमसे यहाँ पे the wire will extend, तो भैया डेल्टा एक्स पूछा, delta X is equal to how much, F into L multiply, uh, divided by A into Y. ठीक बात है sir. So delta X is equal to force कितना था 200 न्यूटन, सो 200, लेंथ कितना है, लेंथ कितना है दिया है ना, ओरिजिनल लेंथ is 2 metre, तो यहाँ पे 2 लिखा, divided by cross section area हमको है यहाँ पे 2 into ten to the power minus four and, uh, this Young's modulus is ten to the power eleven. तो अगर हम ध्यान से देखें ये आपको मर जाएगा, ये हो जाएगा आपको ten to the power seven, तो ऊपर में होगा ten to the power minus seven, यानी कि हम इसको लिख सकते थे 20 माइक्रोमीटर। तो भैया क्वेश्चन नंबर 5 का जो सही जवाब है that is 20। ठीक है, बढ़िया, शानदार।
अच्छा, नेक्स्ट अपना यहाँ पे शुरू होता है Fluids Mechanics. एंड जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया है, Fluids Mechanics के भी भैया आपको सिलेक्टेड PYQs 21 के, 22 के, 23 के, 24 के, जनवरी अटेम्प्ट के सभी हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किया है। प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। ओके, ये अपना सबसे प्रथम क्वेश्चन है Fluids Mechanics का, राइट। एंड ध्यान से देखेंगे इसको। When speed of statement type है, when speed of liquid is zero everywhere, pressure difference at any two points depends on the equation this. So basically अगर हम एक जनरलाइज्ड बर्नौलीज इक्वेशन को लिखें, जहां पे हम लिखते हैं ना sir P1 half rho V1 square rho G H1 is equal to, किसी दो पॉइंट के बीच में अगर हम बर्नौलीज का इक्वेशन लगा रहे हैं तो हम इस प्रकार से इक्वेशन को लिखते हैं। अगर हर जगह स्पीड ही जीरो है तो ये दोनों टर्म आपको कट जाता, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि sir P1 minus P2 is equal to your rho G H2 minus H1। यहीं पे यही चीज लिखा हुआ है, यहाँ पे वही चीज लिखा हुआ है। तो सर ये वाला स्टेटमेंट तो हमारा ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है। This was your statement one. Statement true में हमको एक चित्र बना के दे रखा है, है ना, वेंचुरी मीटर का। In a venturi tube shown this equation, क्या ये इक्वेशन सही है या गलत है हमको यहाँ पे जज करके बताना है, ठीक है। अच्छा, तो हम तो एक काम करते हैं, क्योंकि हमारा एम है कि आपको अगर कुछ ध्यान में नहीं है तो पूरा रिवाइज ही हो जाए आपका। हम कह रहे हैं कि ये जो पॉइंट आपका वन है और ये जो आपका पॉइंट टू है, इन दोनों के बीच में लगाओ बर्नौलीज का इक्वेशन, और दोनों पॉइंट सेम लेवल पे है, यानी अगर यहाँ पे रो जी एच लिखोगे तो यहाँ पे भी रो जी एच होगा, तो वो दोनों आपस में मरेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो इक्वेशन लिखते, आप लिखते sir P one plus half half rho V one का square is equal to P two plus half rho V two का स्क्वायर। अच्छा, तो यहां से हम लिखते P one minus P two is equal to half rho V two का स्क्वायर माइनस वी वन का स्क्वायर। ओके सर, हमको अब ये भी दिख रहा है कि भैया इसके ऊपर में एक कॉलम है, राइट, एंड let us से ये वाली जो लेंथ है वो हमको x है, तो यहाँ पे ये भी x है। तो सर वन पॉइंट पे जो आपको प्रेशर होगा, अगर हम ऊपर से देखें आपका जो स्टैटिक प्रेशर है, अगर वो हम देखें तो हम बोल पाएंगे that is rho g H plus X, और पॉइंट नंबर टू पे अगर हम ध्यान से देखेंगे तो हम बोल पाएंगे सिर्फ रो जी एक्स, यानी यहां से आपको P one minus P two क्या दिख रहा है, आपको रो जी एच नहीं दिख रहा, दिख रहा है ना। तो सर ये आपको बेसिकली रो जी एच है, that is equal to your half rho V two का स्क्वायर माइनस वी वन का स्क्वायर। तो भैया रो ने रो को तो मार दिया, सो हम यहां पे कह सकते थे this is equal to your two G H and that is your V two का स्क्वायर माइनस वी वन का स्क्वायर। लेकिन यहां पे क्या दिया है, यहां पे V one square minus V two square दिया, उल्टा दिया है, तो भैया ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाता, राइट। सो हमको क्या मिला, हमको क्या मिला, स्टेटमेंट वन is correct पर स्टेटमेंट टू is incorrect. तो भैया क्वेश्चन नंबर वन का option number four is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़े, अगला सवाल देखते हैं। Next question, okay sir, integer type question है, क्या बोल रहा है, a soap bubble is blown to a diameter of seven centimetre. पहले से आप समझिए, आपके पास एक बबल है, बबल में क्या होता है आपको एक इनर लेयर और एक आउटर लेयर दोनों होता है ऐसा, ठीक बात है। सो आपके पास जनाब इस प्रकार से एक बबल है और ये बबल का जो रेडियस है वो आप, और ज़्यादा जो डायमीटर है, डायमीटर जो है वो हमको कहता है कि सर सेवन सेंटीमीटर है। अब आपने कुछ वर्क डन किया, 36960 erg of work is done in blowing it further. If surface tension of the soap solution is this much, then the new radius is dash centimeter. आपने अब इस सिस्टम पे कुछ काम किया जिस कारण से इसका जो रेडियस है वो अब तुमको इंक्रीज कर गया है। बबल का जो रेडियस है सर वो रेडियस हमको अब इंक्रीज कर जाएगा, राइट। हमसे वही पूछा the new radius, हमको दिया शुरुआत में डायमीटर के टर्म्स में, हमसे यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको जो नया रेडियस है वो कितना है, are to कितना है, आप, आपका आर वन कितना था, R one is seven by two centimetre. तो हम क्या बोल रहे हैं, सबसे पहली बात, एक बबल का जो आपको सरफेस एनर्जी होता है that is equal to two times four pi R square. सबसे पहले तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए, दो सरफेस है अंदर और बाहर, तो यहां पे ये हो जाएगा eight pi, this is your surface area multiplied by surface tension, तो एट पाई are to का स्क्वायर टाइम्स your S, ठीक है, एस इंटू ए होता है। उसी प्रकार से आप यहां का भी लिख देते, यहां का this is your final, this is your initial, that is equal to your eight pi R one का स्क्वायर टाइम्स your S.
एक और इंपॉर्टेंट बात क्या है, हमको आंसर चाहिए सेंटीमीटर में, और हमको जो वर्क डन दिया है वो भी सीजीएस यूनिट है, हमको जो यहाँ पे सरफेस टेंशन दिया है वो भी सीजीएस यूनिट में है। तो भैया हम क्या कह रहे हैं, कोई भी यूनिट को मत चेंज करो, तो आपका आंसर इवेंचुअली सेंटीमीटर में निकल के आ जाएगा। समझ रहे हो? तो कहीं कहीं समझदारी से काम करना पड़ेगा। तो work done is equal to delta U, यानी कि sir U final minus U initial, बिल्कुल सर। अब पूरा खेल आपका यहाँ पे सिर्फ कैलकुलेशन का है। हमको यहाँ पे वर्क डन दे रखा है 36960 is equal to U F minus U I. तो आप जब this minus this करोगे तो आप यहाँ पे 8 कॉमन लेते, आप यहाँ पे पाई भी कॉमन लोगे, पाई की जगह क्या लिखोगे 22/7, बढ़िया है सर। आप एस भी कॉमन लेते, एस हमारा कितना है 40, बिल्कुल सर। Are to का स्क्वायर, are to हमको पता नहीं, माइनस आर वन का square that is your 49/4, ठीक बात है। We haven't changed a single unit over here right now. बहुत सुंदर। अच्छा अब देखिए शून्य से शून्य को हम मार सकते थे, ये वाले 4 को अगर हम इससे कट करें तो आपका ये हो जाएगा कितना, चार नौ छत्तीस, दो एंड चार, बिल्कुल सर। और कुछ हो सकता है क्या, अगर इसको हम देखें तो सर ये 11 है तो ये आपको हो जाएगा सर 46 2, और 11 इसको कट कर पा रहा है, 11 4 44 एंड 2 42, ठीक बात है सर। तो हमारे पास एल एच एस में है 42 एंड यहाँ की अगर हम बात करें, यहाँ पे आपके पास, या फिर एक और काम करो, एक और काम करो, इसको थोड़ा सा और कट करो सर, ये हो जाएगा आपको 4 and this is going to be your 21। तो आप हमारे पास एल एच एस में 21 है, यहाँ पे हमारे पास डिनोम-, न्यूमरेटर में 4 है और डिनोमिनेटर में 7 है। This is your 4/7 multiplied by R two का स्क्वायर 49 मल्टी, आ, अपॉन 4, ठीक बात है सर। नाउ अब क्या करो, अब क्या करो, एक और काम क्या करो, इन दोनों को है ना अंदर भेज दो। देखो एक बार अंदर भेज के क्या होता है। तो ये सर हमारे को हो जाएगा four by seven R two का स्क्वायर माइनस, जब ये 4 इससे मल्टीप्लाई होगा तो मर जाएगा और 7 इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो 7 हो जाएगा, right. 21 plus 7 is your 28 times 7 divided by 4 is equal to your R two का स्क्वायर।
अच्छा, तो 4 ने इसको कट किया तो 7, यानी कि सर यहाँ से हमको are to की वैल्यू 7 सेंटीमीटर आ रही है। तो पूरा जो खेल है यहाँ पे फिर आपको कैलकुलेशन का रह जाता है। ठीक, हमने आपको पूरा अंत तक आंसर लाके दिखाया है कि पेशेंटली करोगे तो आपको आंसर आएगा। Again an easy statement type question. The contact angle between a solid and a liquid is a property of the material of the solid and liquid as well. बिल्कुल ट्रू है, इसमें कोई if and but है ही नहीं। The rise of liquid in a capillary tube does not depend on the inner radius of the tube. भैया ये तो फॉल्स है ना, ये तो फॉल्स है। आपके पास है ना H is equal to two S cos theta where S is surface tension, R rho G. तो भैया आर पे डिपेंड तो कर रहा है, इनर रेडियस पे डिपेंड तो कर रहा है, तो भैया ट्रू एंड फॉल्स, राइट। तो statement 1 is true but statement 2 is false. Option number 3 is the correct one. 3 का 3 सही जवाब, सही बात है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 4, कैलकुलेशन है क्या इसके अंदर भी? Mercury is filled in a tube of radius 2 centimetre up to a height of 30 centimetre. ठीक है, सो आपके पास यहाँ पे एक ऐसा ट्यूब जैसा ले लीजिए और ये इसका फाउंडेशन ले लो, बेस ले लो, एंड इसके अंदर आपने मरकरी भर दी है, इसके अंदर आपने ऐसा मरकरी भर दी है। मरकरी का आपने यहाँ पे हाइट क्या रखा है, सवाल में दिया है मेरे ख्याल से, है ना, हमको सवाल में दे रखा है कि भैया हाइट जो है वो 30 सेंटीमीटर है। This is your 30 centimetre. Tube का आपको रेडियस दे रखा है, ट्यूब का आपको रेडियस दे रखा है 2 centimetre. The force exerted by the mercury on the bottom of the tube is how much. हमको एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी दिया है। तो क्या होता है ना, इन प्रकार के सवालों में थोड़ा सा कंफ्यूजन आता है। सवाल का जो लैंग्वेज है ऐसा कहता है कि force exerted by mercury, as if कि सवाल शायद कहना चाहता हो कि भैया सिर्फ मरकरी के वजह से बता दो बॉटम पे फोर्स कितना लग रहा है, ठीक है। बट आपको यहाँ पे गिवन में ऐसा एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी दे दिया कि भैया ऊपर में आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी लो, राइट। सो थोड़ा सा लैंग्वेज में अगर और बेटर करते तो बच्चा क्लियरली समझता कि उनको एटमॉस्फेरिक प्रेशर का भी दबाव नीचे में लेना है, राइट। सिर्फ इतना लिखना चाहिए था, find the force acting on the base, सिर्फ इतना लिख देते हैं, ठीक बात है sir. Anyways they are including this P naught also. तो यहाँ पे आपको बेस में जो फोर्स होगा that force is equal to total pressure at the bottom is P naught plus rho g H, total pressure into cross section area, जो आपका बेस का एरिया हो जाएगा, ठीक बात है सर। अच्छा अब देखिएगा यहाँ पे भी कैलकुलेशन का चक्कर है भाई।
P naught is how much? P naught is ten to the power five, ठीक बात है, plus rho is your density of mercury जो हमको सवाल में दे रखा है 1.36 ten to the power 4। Gravity is how much? That is your 10 and height is your 30 centimetre, यानी कि 30 बाई 100। एरिया को बाद में मल्टीप्लाई करेंगे, नो टेंशन। अच्छा, तो सर यहाँ पे हमको दिख रहा है शून्य शून्य, ये दोनों शून्य तो मर गया। 10 टू द पावर 4 को बाहर निकाल लो, तो अंदर में आपके पास 10 बच रहा है, ये 10 टू द पावर 4 हम बाहर निकाल देते हैं, सो 1.36 मल्टीप्लाइड बाई 3 कितना हो रहा है, तीन छः अट्ठारह, राइट, तीन तीन नौ दस, तीन एक और एक आ जाता 4, और दो डेसिमल है तो सर यहाँ पे आ गया इतना। और 10 टू द पावर 4 हमने बाहर खींचा था। क्रॉस सेक्शन एरिया, बेस का एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, यानी कि सर 22/7, सवाल में बोल रहा है तो लेना पड़ेगा। आर स्क्वायर 2 सेंटीमीटर है तो सर ये हो जाएगा आपको 4 into ten to the power minus four, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, ये आपको हो रहा है 14.08 मल्टीप्लाइड बाई, ये दोनों भाई साहब मर जाएंगे, this is your 22/7 multiplied by 4। अच्छा, 14.08 बाई 7 कितना होगा, 2.01। आ, उसके बाद चाहो तो आप एक और 1 लिख सकते हो, लेकिन ये आपको बहुत अच्छा अप्रोक्सीमेशन हो गया है। मल्टीप्लाइड बाई योर 88, 88, बढ़िया है सर। तो सर इसको प्रिसाइजली मल्टीप्लाई करना कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं, आप इसको मल्टीप्लाई करो, this will turn out to be your 176.8 या 9 समथिंग, राइट। आप करके देखना, ये आपको 8 या 9 समथिंग आएगा, विच इज राउंड ऑफ करने पे ये आपको हो जाएगा 177, and that is indeed your answer, that is indeed your answer, that is 177। ठीक है सर, क्लियर है, बढ़िया है एकदम। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है। When a capillary tube is dipped into a liquid, the liquid neither rise nor falls. तो भैया जो आपको हाइट होता है, राइज इन हाइट या फिर डिप्रेशन जो भी है, that is two S cos theta divided by R rho g. भैया कोई राइज कुछ भी ना हो, उसके लिए आपका थीटा 90 डिग्री होना चाहिए, कॉन्टैक्ट एंगल 90 डिग्री होना चाहिए। यहां कहता है the contact angle may be 0 degree, ये तो कोई लॉजिक नहीं हुआ, फॉल्स है ये स्टेटमेंट तो। The contact angle between a solid and liquid is a property of the material of the solid and liquid. अभी अभी जस्ट देखा था, ये बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। तो पहला फॉल्स, दूसरा ट्रू है। Statement 1 is false but statement 2 is true. So भैया पांचवे का option number 1 is the correct. ठीक है, अच्छा, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की, राइट। आप ये जो वैरायटी है आप पास्कल्स लॉ में देखते ही देखते हैं। यहाँ पे आपको डायमीटर 14 सेंटीमीटर, यहाँ पे डा-, डायमीटर 1.4 सेंटीमीटर। यहाँ पे आप फोर्स लगा रहे हो 10 न्यूटन, तो हमसे पूछता है यहाँ पे क्या फोर्स लगाना चाहिए इक्विलिब्रियम के लिए, यहाँ पे क्या फोर्स लगाना चाहिए इक्विलिब्रियम के लिए। तो मुद्दे की बात ये होती है कि फोर्स अपॉन एरिया, यहाँ पे आपको जो भी प्रेशर है वही प्रेशर यहाँ पे भी होना चाहिए, राइट। तो आप बोलते हो force upon area 1 should be equal to, यहाँ जो आप फोर्स लगा रहे हो that is your 10 newton upon area 2। अच्छा, बहुत बढ़िया। सो फोर्स एरिया क्या हो जाएगा, पाई डायामीटर, अगर डायमीटर इस्तेमाल कर रहे हो तो pi D square by 4, तो pi D square times 4, यहाँ पे भी क्या लिखोगे, pi D square times 4। Of course 4 pi 4 pi आपका मरेगा। एंड डायमीटर्स क्या क्या है, ये डी वन है और ये वाला आपका डी टू है, राइट। अच्छा, तो force is equal to 10 times D one by D two का होल स्क्वायर। अच्छा, अब क्योंकि रेशियो में है तो Units को चेंज करके फायदा भी नहीं है। ऊपर 14 लिखो, नीचे 1.4 लिखो और इसको स्क्वायर मारो। क्या ये आपको 1000 न्यूटन आता हुआ नहीं दिख रहा है? ये 10, 10 का स्क्वायर 100, 100 इंटू 10 1000। तो सर इस सवाल का सही जवाब हमारा 1000 है। ठीक, चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आपको ये बहुत बार पूछा जा चुका है। A small ball of mass m and density rho is dropped in a viscous liquid of density rho naught. After some time the ball falls with a constant velocity. Constant velocity का मतलब होता है net force zero हो चुका है। The viscous force on the ball is how much? आपके पास इस प्रकार से एक viscous liquid है, ठीक है, लिक्विड है, बढ़िया है सर। अच्छा, constant velocity also means terminal velocity. अब एक बॉल इसके अंदर आपको कांस्टेंट स्पीड से नीचे अब गिर रहा है। बॉल का मास m है, बॉल का डेंसिटी आपको रो है, जो लिक्विड में ये गिर रहा है उसका डेंसिटी सर रो नॉट है। क्या क्या फोर्सेस लग रहा है इस पे? तीन फोर्सेस, एक mg, एक आपका ऊपर लग रहा है बॉयंट फोर्स और एक और ऊपर आपका लग रहा है विस्कस फोर्स जो साइड से लग रहा है सरफेस पे इस पे। तो सर यहाँ पे एक बॉयंट फोर्स लग रहा है, एक विस्कस फोर्स लग रहा है। नेट फोर्स जीरो है, कहने का मतलब है कि जो इसका धरती माता का प्रेम है mg, that is equal to your buoyant plus viscous force. हमसे यहाँ पे विस्कस फोर्स पूछ रहा है, तो viscous force is equal to mg minus of buoyant force. अच्छा सर, अच्छा है, तो सर विस्कस फोर्स हो गया है हमारे को यहाँ पे M G minus buoyant force क्या होता है, density of the liquid, volume of the body, पूरा बॉडी सबमर्ज्ड है, मल्टीप्लाइड बाय ग्रेविटी। अच्छा, and volume of the body क्या लिखोगे, रो, रो और एम के टर्म्स में। रो आपको होता है मास अपॉन वॉल्यूम, तो क्या हम लोग यहाँ पे वॉल्यूम को एम बाई रो नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं। तो क्या हम लोग यहाँ से एम जी कॉमन लेके इसे इस प्रकार से नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं सर, यानी sir option number 4 is the correct. Simple. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, question number 8। Look here very very carefully. A big drop is formed by coalescing 1000 small droplets. भैया खट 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 ऐसे ऐसे हजार ड्रॉपलेट्स को आपने कोलेस किया है, ठीक है, ड्रॉप है एकदम, तो एक बड़ा ड्रॉप बन गया, बढ़िया है सर। तो बड़े ड्रॉप का सर कुछ रेडियस कैपिटल आर होगा और इन छोटे वाले का रेडियस स्मॉल are है। तो भैया ड्रॉप जुड़ जुड़ के एक बड़ा ड्रॉप बना है, तो लिक्विड कहीं वेस्ट तो हो नहीं रहा है, तो वॉल्यूम तो सर सेम होगा। शुरुआत में आपको जो टोटल वॉल्यूम है that is this much, और बाद में आपको जो वॉल्यूम है that is this much. तो सर हमको यहाँ से दिख रहा है कि हमारा जो कैपिटल आर आ रहा है that is 10 times small R. ठीक बात है सर। अच्छा, now, now the ratio of surface energy of 1000 droplets, तो भैया U1 upon U2 करना है। इन सभी का जो टोटल सरफेस एनर्जी है वो U1 है और इसका U2 है। तो इन सभी का क्या होगा, किसी एक का लिखो और 1000 से मल्टीप्लाई कर दो, और किसी एक का क्या होगा, S multiplied by surface area, drop है बबल नहीं, तो ड्रॉप आएगा तो सिर्फ 4 पाई आर स्क्वायर, 4 पाई इसके रेडियस का स्क्वायर। बाद में surface tension multiplied by 4 pi capital R square, capital R square, and capital R is this much, यानी कि सर 100 स्मॉल आर स्क्वायर। तो अगर हम ध्यान से देखें ये सब आपको मरेगा और 1000 बाई 100 आपको टेन is to one दे रहा है। हमसे कहता है कि अगर ये टेन अपॉन एक्स है तो एक्स की वैल्यू कितनी है सर, एक्स की वैल्यू तो 1 हो जाएगी। ठीक, बढ़िया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, question number 9। Pressure inside a soap bubble is greater than the pressure inside by an, an amount of how much. तो भैया सोप बबल है, सोप बबल है, बताने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ नहीं आपको मेंशन्ड है तो आप यहाँ पे सोप बबल इस प्रकार का ही नाम मानेंगे।
आपको यहाँ पे एक इनर सरफेस है, एक आउटर सरफेस है, ठीक है, अंदर भी हवा है, बाहर भी आपको हवा है, बढ़िया है सर। तो इस केस में अगर यहाँ प्रेशर P1 है, यहाँ प्रेशर P2 है, तो हम कहते हैं एक्सेस प्रेशर यानी P1 minus P2 is your 4S divided by capital R। तो इस केस में आपका ऑप्शन नंबर 1 सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बढ़िया है। बताइए क्या क्या पूछ दिया, ये तो एकदम ही नहीं पूछना होता है भाई साहब। Correct Bernoulli equation is which one? P plus rho g H plus half rho V square, option number 2 is the correct one. 2 से 3 सेकंड का सवाल है ये, अगर आपको एग्जाम में आ रहा है तो आपको प्लस 4 मार्क्स ऐसा थाली पे बट परोस के दे रहा है कि लो खाओ, खा जाओ। सवाल में कहता है a liquid column of height 0.04 centimetre. यहां पे आ-, हमको बोल रहा है कि अगर आपके पास एक लिक्विड कॉलम है जिसका हाइट 0.04 सेंटीमीटर है तो उसके बेस पे लिक्विड कॉलम का प्रेशर हो जाएगा rho g H, right, that balances excess pressure of soap bubble of a certain radius. So basically जो आपको एक्सेस प्रेशर है सोप बबल में, that is same as the pressure at the, uh, base of a liquid column. एक लिक्विड कॉलम 0.04 सेंटीमीटर हाइट जो आपको प्रेशर लगा रहा होगा वो इसी के बराबर है, ठीक है। अच्छा है सर, अच्छा है सर। एंड देखिए पूरे सवाल में आपको है ना कोई एटमॉस्फेरिक प्रेशर लेने का कोई हिंट भी नहीं है, तो उस जोन में जाने का भी नहीं है ना। ऑफ कोर्स अगर कोई एडवांस ओरिएंटेड क्वेश्चन होगा तो वहां पे आपको और क्लैरिटी रहती है, बट यहाँ पे आप मिला जुला के इतना ही कर सकते थे। Now excess pressure is how much? Excess pressure is equal to your four S by R. Bubble है ना, कहाँ गया? हाँ बबल है sir. Rho g H, the diameter of the soap bubble is how much? तो भैया रेडियस तो सॉल्व कर ले कम से कम। हम यहाँ पे कह सकते हैं radius is equal to your four S divided by your rho g H. अच्छा है सर, 4 सरफेस टेंशन कितना दे रखा है? 0.28, 0.28 डिवाइडेड बाई डेंसिटी हमको दे रखा है eight into ten to the power three, gravity हमको सवाल में 10 दिया है और हाइट हमको दिया है 0.04 centimetre, which is 4 into ten to the power minus four metres. अच्छा, 4 ने 4 को मार दिया, ten to the power three, ten, ten to the power minus four, सबके सब मर गए। आपके पास बचा यहाँ पे दिस अपॉन दिस, और ये आपको आ रहा है मीटर्स में, हमें चाहिए सेंटीमीटर में आंसर। तो आप क्या करोगे, 28 बाई 8 बोल सकते थे, दिस इज योर सेंटीमीटर, यानी कि सर जो डायमीटर है which is twice of radius, that becomes your 28 by 4, यानी कि सर 7 सेंटीमीटर। तो इस सवाल का जवाब अपना 7 हो जाएगा। ठीक है सर, अच्छा शाबाश।
अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। अच्छा, अब आया बॉयंसी बॉयंसी वाला सवाल, आर्किमिडीज प्रिंसिपल। आपके पास दो लेयर है, नीचे में वाटर है, ऊपर में केरोसिन है, और ये आपके पास एक आइस क्यूब है। आइस क्यूब आपको है ना ऐसे पड़ा हुआ है सिस्टम में, इसका कुछ हिस्सा वाटर के अंदर है, कुछ हिस्सा केरोसिन के अंदर है। द रे, ये रेशियो है, the ratio of volume of ice immersed in water. समझिएगा, अगर हम इसका फ्रंट व्यू बनाएं, अगर हम इसका फ्रंट व्यू बनाएं, ये आपका आइस है, ठीक बात है, ये इसका आइस है। केरोसिन को ऑरेंज कलर दे दे तो ये ले लो आपको केरोसिन, एंड, uh, पानी है तो पानी को तो भैया ब्लू कलर देंगे, ये हो गया आपका पानी, ठीक बात है सर। तो हमने बोला कि मान लीजिए कि ये जो हिस्सा पानी में है इसका वॉल्यूम मान लो we one और ऊपर वाले का वॉल्यूम मान लो we to, ठीक है। ये आपका केरोसिन है और ये आपका पानी है। अच्छा, सिस्टम इक्विलिब्रियम में है तो इस पे फोर्सेस क्या-क्या लग रहे होंगे, एमजी और ऊपर में लग रहा होगा buoyant force, this is your MG और ऊपर में लग रहा है आपको बॉयंट फोर्स। अच्छा, वेरी गुड। तो सर हमको यहाँ पे दिख रहा है MG buoyant force must be balancing your MG. ना बॉयंट फोर्स में आपको दोनों लिक्विड का बॉयंट फोर्स लिखना पड़ेगा। एक तो वाटर इस इस we one volume पे क्या लगा रहा है, तो क्या लिखोगे, density of water multiplied by V one multiplied by gravity plus density of kerosene multiplied by V two, क्योंकि केरोसिन जो है वो we to volume displace किया है, multiplied by gravity is equal to M G. M में मास क्या लिखोगे, आइस का मास, भैया आइस का mass, which is nothing but density of ice multiplied by total volume V one plus V two, V one plus V two multiplied by gravity. बिल्कुल सही सर। सर ग्रेविटी ने ग्रेविटी को ग्रेविटी से मार दिया। अच्छा सर, बहुत ही बढ़िया है। डेंसिटी ऑफ वाटर कितना है सर, हजार multiplied by V one plus density of kerosene. आप ध्यान से देखना, हमको यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी दिया है केरोसिन का, स्पेसिफिक ग्रेविटी को हजार से मल्टीप्लाई कर दो, वो उसका डेंसिटी हो जाता। तो पॉइंट एट को हजार से मल्टीप्लाई किया तो ये आपको हो जाएगा आठ सौ। पता है ना, specific gravity is equal to density of that material upon density of water, यही ना है। सो आठ सौ multiplied by V two is equal to density of ice, point nine को थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो नौ सौ multiplied by V one plus V two. अच्छा सर, तो सर शून्य से शून्य, शून्य से शून्य, शून्य से शून्य मर गया। This is equal to your ten times V one plus Eight times V two is equal to nine times V one plus nine times V two. तो अगर इसको थोड़ा सा रीअरेंज करूं तो ये हमको V one is equal to V two आता हुआ दिख रहा है, यानी कि सर जो रेशियो है V one by V two that is one is to one. ठीक है, बढ़िया है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह नंबर क्वेश्चन, टर्मिनल वेलोसिटी। ठीक है, small water droplets of radius 0.01 millimetre are formed in the upper atmosphere and falling with the terminal velocity of this much. तो भैया आपको वाटर का ड्रॉपलेट है, ये आपका वाटर का ड्रॉपलेट है, बढ़िया है सर। हमको कहता है कि सर ये एक कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे की तरफ ट्रैवल कर रहा है, सही बात है। It has achieved, it has achieved a terminal velocity, मतलब इस पे फोर्सेस जीरो हो जाते होंगे। एम जी ऊपर लग रहा है आपको बॉयंट फोर्स प्लस सराउंडिंग का विस्कस फोर्स, विस्कस फोर्स कौन सा वाला, six pi eta R V. तो आपने इस वेलोसिटी का डेरिवेशन किया होगा by equating M G and F B plus F V. यहां से टर्मिनल वेलोसिटी का फॉर्मूला निकल के आता है which depends upon gravity. क्या हुआ सवाल में, एक बूंद थी, बाद में ऐसे ऐसे आठ बूंद, बाद में ऐसे ऐसे आठ बूंद आपस में कोलेस करके एक बड़ा बूंद बना लिए, एक बड़ा बूंद बना लिए। अच्छा है सर, हमसे इस बड़े बूंद का अब टर्मिनल वेलोसिटी पूछ रहा है। अगर हमने पहले वाले टर्मिनल वेलोसिटी को लेटर से we one बोल दिया तो हमसे अब we to पूछ रहा है। अच्छा, तो जैसा कि हम कह रहे थे टर्मिनल वेलोसिटी जो है वो आपको ग्रेविटी पे डिपेंड करता है, लेकिन ग्रेविटी तो कांस्टेंट है दोनों ही सिचुएशन के लिए, राइट। डेंसिटी ऑफ, आ, मटेरियल पे डिपेंड करता है, दोनों ही आपको सेम मटेरियल का है, ठीक है। कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पे डिपेंड करता है, दोनों की सराउंडिंग में एयर है, सेम एयर है तो वो भी सेम था। एक जगह जहां पे दोनों में फर्क पड़ेगा that is radius. तो हमको बस अगर इतना भी ध्यान में ना, अगर आपको पूरा फॉर्मूला नहीं भी याद में है, अगर आपको इतना भी याद था कि ये आपका जो टर्मिनल वेलोसिटी है that is proportional to R square, आपका काम बन जाता, आपका काम बन जाता भाई साहब। अगर पहले हमारे को रेडियस स्मॉल are है तो बाद में हमारा जो रेडियस है वो कितना होगा। ऐसे ऐसे आठ बूंद कंबाइन होके बने हैं, तो eight multiplied by four by three pi R cube, total initial volume should be equal to बड़े वाले बूंद के वॉल्यूम के बराबर। बिल्कुल सर। तो सर यहां से हमको दिख रहा है capital R is equal to two times your small R. तो सर रेडियस अगर डबल हो गया, रेडियस are से डबल हो गया है टू are, ये तो आर स्क्वायर है, तो ये यहाँ पे टर्मिनल वेलोसिटी फोर टाइम्स हो जाएगा। तो हमारा जो v2 है ना, पहले अगर 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड था तो अब चार गुना यानी कि 40 सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा। That is your answer. ठीक, बढ़िया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, है ना। ध्यान से देखिएगा, look here very very carefully. The sphere of relative density sigma, sigma का मतलब है डेंसिटी ऑफ जो भी आपका वो बॉडी है अपॉन डेंसिटी ऑफ वाटर, ठीक है। So a sphere of relative density sigma and diameter capital D has a concentric cavity of small d. The ratio of capital D by small d if it just floats on water in a tank is how much? ध्यान से देखिए, सिंपल सवाल एकदम। तो भैया ये जो आपका सिस्टम है वो जस्ट फ्लोट कर रहा है, जस्ट फ्लोट कर रहा है, कहने का मतलब है आपको कैविटी भी है। जस्ट फ्लोट करने का मतलब है कि ऐसा माहौल है आपको, एकदम बस ऐसा। एंड कैविटी है यानी कि मटेरियल आपका यहाँ पे है, आपका जो उसका सॉलिड पार्ट है वो यहाँ है, अंदर से खोखला है थोड़ा सा। अच्छा बढ़िया है सर। आउटर इसका जो रेडियस है, सॉरी डायमीटर है, that is capital D, और जो इसका इंटरनल, ये जो इसका इनर डायमीटर है, this is your small D. ठीक बात है सर। अब जनाब ये जो है अपने को फ्लोट कर रहा है, अगर फ्लोट कर रहा है तो हम कह सकते हैं, है ना, यानी कि इस पे नेट फोर्स आपको जीरो है, तो हम कह सकते हैं कि downward force should be equal to upward force, M G is equal to buoyant force, M G is equal to your buoyant force. आपको एकदम अच्छे से लिखना है ये सारी चीजों को। अब M, what is the mass of the body, density of the body which is rho, density of the body multiplied by what is the volume, volume of the uh, material लिखना है, बॉडी का वॉल्यूम नहीं, मटेरियल, मास ऑफ मटेरियल पूछा है ना, तो मटेरियल का वॉल्यूम कितना होगा, that is equal to your four by three pi R two cube minus R one cube, जहां पे रेडियस क्या हो जाएगा, डी बाई टू। तो तुमको दिख रहा है कि यहां पे आप लिखते D cube by eight minus D cube by eight, दिख रहा है तुमको? दिखना चाहिए भाई साहब, दिखना चाहिए। बॉयंट फोर्स, लिक्विड जो, लिक्विड जो आपको वॉल्यूम, लिक्विड का जो वॉल्यूम डिस्प्लेस हुआ है वो तो आपको आउटर डायमीटर की वजह से हुआ है। अगर हम तुमसे पूछे कि कितना वॉल्यूम पानी डिस्प्लेस किया है ये बॉडी, तो क्या लिखोगे यहां पे? बॉयंट फोर्स क्या होगा, density of water multiplied by volume displaced four by three D cube by eight. समझ रहे हो भाई, अंदर थोड़ा ना पानी घुस जाएगा, सही बात है सर, मल्टीप्लाइड बाय ग्रेविटी। अच्छा, अच्छा, तो sir four this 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 gravity gravity मरेगा, एट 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 भी मरेगा। अगर हम रो डब्ल्यू को लेफ्ट साइड ले जाए तो हम ये लिख पाएंगे, और यहाँ पे हमारे पास बाय the way इतना तो है ही, and this is equal to your D cube. अच्छा, this fellow is your sigma, तो इसको सिग्मा बोल के उसे राइट साइड ले जाओ और इसको लेफ्ट साइड ले आओ, तो ये हो जाएगा one minus D cube by D cube and that is equal to your one by sigma. तो सर ये हमको निकल के आ रही है डी अपॉन कैपिटल डी का whole cube is equal to sigma minus one by sigma. Therefore capital D by D is equal to sigma upon sigma minus one whole to the power one by three, जो कि हमें ऑप्शन नंबर वन में है। बढ़िया है, बल्ले बल्ले। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। गुड। कहता है the excess pressure inside a soap bubble is thrice the excess pressure inside a second soap bubble. भाई साहब आपके पास दो बबल हैं, खटाक खटाक ऐसा, ठीक है। इसका रेडियस आर वन हो सकता है, इसका रेडियस are to हो सकता है। Excess pressure inside a soap bubble is thrice the excess pressure inside a second soap bubble. तो इस वाले केस के लिए अगर हमारा एक्सेस प्रेशर की बात करें तो क्या होगा, four S by R one. तो हमसे कहता है कि इसका जो four S by R one है और दोनों ही सोप बबल है, तो सरफेस टेंशन आप सेम ले रहे हो, is equal to three times of second वाले का excess pressure. Sir four S ने फोर एस को मार दिया, यानी कि sir R one is equal to R two by three. अगर हम दोनों तरफ क्यूब मार दे तो ये आपको हो जाएगा आर वन का cube one by twenty seven multiplied by R two का cube, and volume is proportional to Baba cube only, समझ रहे हो, आर वन क्यूब ओनली, क्योंकि फोर बाई थ्री पाई तो दोनों में कांस्टेंट है। तो सर हम प्रोपोर्शनैलिटी के खातिर इस टर्म को अगर हम दोनों तरफ four by three pi multiply कर देंगे तो इसको तुम क्या बोलोगे, पहले वाले सोप बबल का volume is equal to one by twenty seven multiplied by V two. हमसे क्या पूछा, ratio between the volume of first and the second bubble is how much. तो भैया V one by V two is equal to one is to twenty seven, option number four. ठीक है, अच्छा आते हैं आज के session के आखिरी सवाल पे, एंड, uh, यकीनन कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन भी रहा, बच्चों ने इसके ऊपर आवाज़ें भी उठाई, लेकिन एज यूजुअल कोई खास सुनवाई नहीं है, ठीक है। अब इसमें क्या दिक्कत है, राइट, एंड क्या ये सवाल एग्जामिनेशन में हम फिर भी आंसर मार्क कर सकते थे, वो हम यहाँ पे सब डिस्कस करेंगे। एंड एनटीए ने जो यहाँ पे एग्जैक्ट आंसर दिया है वो एग्जैक्ट आंसर कैसे लाते हैं वो भी हम आपको बता देंगे। A spherical ball of radius this much and density this much falls freely under gravity through a distance h before entering a tank of water. तो हम तो कह रहे हैं भाई साहब पहले ही यहाँ पे एक वाटर का टैंक आप बनाओ, बनाइए, एंड ये आपका बॉल है, ठीक है। अभी इसका स्पीड जीरो है, गिरना शुरू करता है। जस्ट पानी को टच करने से पहले ये एक वेलोसिटी अटेन कर लेता है due to root two G H. अभी जो इसने वेलोसिटी अटेन कर ली है, this velocity is equal to under root of two G H. Initial speed zero था और जनाब ये आपको एच हाइट फॉल किया है, बढ़िया है सर। अब ये एच हाइट फॉल करने के बाद ये we velocity से पानी के अंदर घुसता है। तो देखा गया कि जब ये पानी के अंदर घुसा, क्या देखा गया, after entering in water the velocity of ball does not change. यानी कि भैया जब ये पानी के अंदर घुसा तो जो इस बॉल का टर्मिनल वेलोसिटी पानी के अंदर होना चाहिए था वो वेलोसिटी ये पहले ही अचीव कर लिया घुसने से पहले। तभी तो भैया उस बॉल का वेलोसिटी चेंज ही नहीं हुआ अंदर घुसने के बाद भी, मतलब घुसते के साथ ही उस बॉडी पे नेट फोर्स जीरो था। अच्छा, which means ये जो वेलोसिटी है वो बॉडी के टर्मिनल वेलोसिटी के फॉर्मूले के बराबर है। सर फॉर्मूला याद है आपको? कई बच्चों को फॉर्मूला ही याद नहीं रहता है। तो हम कह रहे हैं अगर नहीं ध्यान में है, जब आपका बॉडी अंदर होता है, ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, एमजी लगता है और ऊपर की तरफ लगता है सर इस पे buoyant force and viscous force. Look here very very carefully, buoyant force and viscous force. तो आप क्या करते हो, आप यही ना बोलते हो जनाब आपका जो एमजी है that is, uh, F B plus F V, यानी कि MG minus F B is equal to F V, यही बोलते हो। मास क्या हो जाएगा, मास क्या हो जाएगा, अगर हम यहाँ पे डेंसिटी ऑफ लिक्विड को रो बोल दे and density of this body को अगर हम लोग यहाँ पे लेट से रो एस बोल दे, इसको रो एल बोल दो, तो यहाँ पे एम क्या हो जाएगा आपका, density of solid multiplied by volume that is equal to your four by three pi R cube gravity minus buoyant force density of liquid. क्या वॉल्यूम डिस्प्लेस किया है, तो वही वॉल्यूम जो उस बॉडी का था multiplied by gravity is equal to six pi eta R into V, और यही वो आपका टर्मिनल वेलोसिटी है। अगर हम ध्यान से देखें तो सर पाई ने पाई को पाई से मार दिया, आर ने आर क्यूब को टू बना दिया, आर क्यूब को टू बना दिया। इसको अगर हम थ्री बोलेंगे तो हम इसको टू बोल सकते हैं, इसको भी हम टू बोल सकते हैं। तो क्या हम लोग एल एच एस में, क्या हम लोग एल एच एस में two R square into gravity divided by three common ना ले ले और इसे rho S minus rho L ना बोल दे, और आर एच एस में आपके पास है थ्री ईटा वी। तो सर यहाँ से क्या हमको टर्मिनल वेलोसिटी का इक्वेशन नहीं निकल के आ रहा है? Two R square gravity divided by nine into eta multiplied by rho S upon rho L, rho L. अच्छा सर, हमें क्या करना था बेसिकली, ये रूट टू जी एच को इसी फॉर्मूले से इक्वेट मारना था, ठीक है। तो एक काम करते हैं, फिलहाल के लिए हम लोग इस डेरिवेशन को हटा रहे हैं। ये हमने आपको आपकी सहूलियत के लिए करके दिखाया। इन केस अगर आपको फॉर्मूला नहीं याद आ पा रहा है एग्जामिनेशन सेंटर पे तो आप इसे क्विकली निकाल सकते हैं। तो भैया हमें अब करना है इक्वेट चीज़ों को। टर्मिनल वेलोसिटी ही आपको under root two G H के बराबर है, राइट। तो हमने यहाँ पे क्या बोला, हमने बोला टू टाइम्स रेडियस का स्क्वायर, बॉल का रेडियस इतना है, उसका स्क्वायर किया तो ten to the power minus eight multiplied by gravity. आप समझिएगा सवाल में आपको जी का वैल्यू कहीं दिया नहीं है तो आप जी की वैल्यू कितनी ले लोगे, नाइन पॉइंट एट, यही तो हमको सिखाया गया है, यही तो हमारी मान्यता है। और यहाँ पे ये नाइन पॉइंट एट देके भी आपको हिंट दे रहा है कि भैया यही ले लो, जेन्युइनली आपको नाइन पॉइंट एट ही लेना भी चाहिए था, ठीक है। तो आपने यहाँ पे लिख दिया नाइन पॉइंट एट, बढ़िया है sir, divided by nine into eta, eta is how much, where is coefficient of viscosity, यही है आपको nine point eight into ten to the power minus six multiplied by rho S, density of the solid body is ten to the power five and density of water is ten to the power three is equal to under root two G H. फिलहाल के लिए इसको under root two G H ही करके रखे रहो। एल एच एस को सिंप्लीफाई करो, नाइन पॉइंट एट ने नाइन पॉइंट एट को मार दिया है ना, यहां से तुम ten to the power three को बाहर ले सकते हो। अब देखो एनटीए ने क्या किया है, यहां पे भी उन्होंने ग्रेविटी को नाइन पॉइंट एट लिया, उन्होंने यहां पे क्या किया, उन्होंने बोला कि भैया ये ten to the power five है, इसके सामने टेन टू the power three बहुत छोटा है, उनके नज़र में छोटा है, तो टेन टू the power three को उन्होंने ना इग्नोर कर दिया है और फिर सॉल्व कर दिया। अगर तुम ऐसा काम करोगे कि तुम टेन टू the power three को इग्नोर करोगे, तब तुम्हारा आंसर टू फाइव वन नाइन ऑलमोस्ट आ जाएगा, राइट। उन्होंने आंसर ऑप्शन नंबर थ्री दिया था। अगर तुम यहाँ पे टेन टू द पावर थ्री को इग्नोर कर दोगे तब जाके तुम्हारा आंसर टू फाइव वन नाइन आता। लेकिन पॉइंट ये है कि ये आप नहीं भी रिमूव करेंगे तब भी आप इसे इजीली कैलकुलेट कर पाते हैं, ठीक है। तो हमने आपको ये तो बता दिया कि इसको अगर इग्नोर कर दो तो ये आंसर आपका आ जाता। अगर कोई बच्चा इसे इग्नोर नहीं कर रहा है, जहां पे अमूमन बच्चे इसको नहीं इग्नोर करेंगे, भाई क्यों इग्नोर करोगे, क्योंकि फायदा दिख रहा है ना, ये नाइन आपको ऊपर से मरने वाला था। एंड अप्रोक्सीमेशन का मजा तभी आता है जब अप्रोक्सीमेशन लेने से आपके आंसर में कोई खास फर्क नहीं पड़े। इसको रिमूव कर दोगे तो इतना आंसर आएगा और इसको अगर रिमूव नहीं करोगे तो आपको आंसर इससे छोटा आएगा। और ऐसा भी दो तीन नंबर का डिफरेंस नहीं है, चालीस से पैंतालीस आपको डिफरेंस है वहां पे, which is a good amount of difference. तो इसको रिमूव नहीं करना चाहिए था। एंड उसके बियॉन्ड अगर सॉल्व करें तो टेन टू द पावर थ्री यहां से आप कॉमन ले लो, तो कॉमन ले लेते, अगर तुम कॉमन ले लेते तो तुम बोलते two into ten to the power minus eight multiplied by एक, आ, अच्छा पहले इसको तो सलटाओ, ten to the power minus six इसको मार दिया तो ten to the power minus two, so two into ten to the power minus two, आपने ten to the power three common ले लिया तो यहाँ पे हंड्रेड बचा, यहाँ पे वन बचा, एंड डिनोमिनेटर में भाई साहब आपके पास नाइन बचा, और यहाँ पे आपके पास रूट टू जी एच तो था ही। अच्छा, हंड्रेड माइनस वन नाइन्टी नाइन, यहाँ पे नाइन था, तो ninety nine by nine is eleven, eleven बढ़िया है सर, नाइन्टी नाइन बाई नाइन इलेवन, और ये दोनों मर के हमको यहाँ पे ट्वेंटी हो गया ये। तो सर यहाँ पे ट्वेंटी इंटू इलेवन यानी कि ट्वेंटी टू इंटू टेन, दिख रहा है, ट्वेंटी टू इंटू टेन है हमको एल एच एस में, और यहाँ पे रूट टू जी एच यानी कि सर इसका स्क्वायर कर दो, that is equal to your two G H, यानी कि sir H is equal to four eighty four multiplied by hundred divided by two multiplied by nine point eight. ठीक है, इसको आप सॉल्व करेंगे ना जब, आ, तो आपका निकल के आएगा two four six nine point three. अब मुद्दे की बात यह है, मुद्दे की बात यह है कि कोई बच्चा अगर इसको भी लेके आता सॉल्व करके, तो हमसे अगर चारों ऑप्शन में आप क्लोजेस्ट ढूंढेंगे तो जो, जो सबसे क्लोजेस्ट है ना वो आपको फिर भी ऑप्शन नंबर थ्री निकल के आएगा। बट हैविंग सेड दैट, अगर वो यही ऑप्शन देते, अगर वो टू फोर सेवन जीरो भी दे देते, so that would have been a much beautiful option as compare to two five one eight. So I think I have explained all the confusions related to this particular question. And, uh, चलिए, चैनल पे नए होगा तो सब्सक्राइब कर लेना, हिट दैट लाइक बटन, अपने मिलते रहेंगे। Take care, wish you all the very best and bye bye.